राकेश जी और डॉक्टर सुरिंदर कुमार मलिक हिंदी साहिते के प्राध्यापक हैं मैं इंग्लिश डेपार्टमेंट से आता हूं और हमने बहुत रोमेंटिक लिट्रेचर और छायावाद की पढ़ाई की है तो हार्वेस्टिंग वीलियम वर्डसवर्थ को हम पढ़ते थ है तो हमने देखा कि जब हम एक बाइन्वल प्रोजेक्ट निकालते हैं तो बाइन्वल जिससे साल में दो बार हमारी फसल की कटाई होती है उसी तरीके से हम जो प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी कटाई इस न्यूजलेटर में आपको देखने को मिलेगी यह जो का बच्चों के पेरेंट्स को और हमारी सारी जो हर रोज की गतिवी दिया हैं उसमें विशेश रूप से हमारे विद्यार थी ज्यादा महत्वपूर्ण है करौक टले ची जद जँध स joueर प्रृसीना। कि कि माये ऑनी हैं लोज मो dissolved हमारे विद्या बचाष हैं प्राव क का बच्राब से युवम् ेश कि मैं선 जड़ की अशेरी कि एफूमें Stan Biase झाल झाल नमस्कार, मैं विवेक कुमार, आप देख रहे हैं दानेशन टाइम्स और दानेशन टाइम्स की टीम इस वक्त मौदूद है जाट कॉलेज में जाट कॉलेज ने एक नई शुरुवात की है और कहते हैं कि जब आपके हाथ में कोई ऐसा पत्र हो, ऐसा लेटर हो जिसमें महाविद याले की तवाम एचीवमेंट्स और अब तक की जो तवाम चीजें हो नजर आएं तो इससे बहतर क्या हो सकता है डोक्टर परबंदर जी ने एक तरह से और शुरुवात की है अपने दूसरे सहीोग्यों के साथ मिल कर जानेंगे कि आखर जहन में ये बात कब से थी और किस प्रकार से शुरूआ परबंदर जी बहुत बहुत स्वागत है उसमें कुछ ऐसे पहलू थे जिनको हम जगे नहीं दे पाते थे जो रचनातमक्ता से जुड़े हुए थे तो हमने डिसाइड गिया कि हम कॉलेज का अपना एक न्यूसलेटर लॉंच करते हैं एक ऐसा न्यूसलेटर जो हमारे विजन को दिखा सके जिसकी एक wider publicity हुथ हमारे जो stakeholders हैं जिसमें हमारे students हैं students की families हैं हमारे college का teaching, non-teaching staff है उनको हम सिलसे वार तरीके से portray कर सके कि हम किस तरीक ही का काम कर रहे हैं और किस तरीके की productively college लेकर आ रहा है especially ऐ चीज दो-TION साल पहले हमारे दिमाग में हमने ये घर किया था कि हमें इस बारे में सोचना चाहिए, जब कॉलेज ने अपने 50 साल पूरे किये थी, जब 1967 में कॉलेज की इंसेप्शन हुई, उस टाइम पर अलग तरह की प्रिस्थितियां थी, अब एक जब नया समाज हमारे सामने उभर कर आ रहा है, उस समाज की जरू नए विद्यारती हमारे पास प्रवेश लेते हैं कॉलेज में, तो उनकी जरूरते हैं अलग है, तो किस तरीके से उनको एंगेज किया जाए कॉलेज की एक्टिविटीज में, तो उसको ध्यान में रखते हो, हमने अपने आपको नए तरीके से रिइन्वेंट करने की कोशि की है, और ये निउसलेटर उसको एक जगह देता है. उनको संभाल के रखने का, उनको संदेश देने का बच्चों के पेरेंट्स को, और हमारी सारी जो हर रोज की गतिविदिया हैं, उसमें विशेश रूप से हमारे विद्यार्थी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो वो सारी चीजें हमारे कोलेज के केमपस से, और पूरे आज़ पास के प्रोस के वातावर्ण में जाएं, क्योंकि ये जो समय है, ये सूचना का समय है, और सूचना जो है वो बहुत महत्वून योगदान देती है, चीजों को संभालने में, उनको परसारित करने में, उनको व्यापक रूप से फैलाने में, तो उन्हीं सारी उदे प्रेशों को ले करके हम इस निर्णे पर पहुंचे कि कोलेज का एक न्यूजी लेटर हो, बिल्टुक्र परविंदर साब, ये जो इसका शीर सक है, ये भी बड़ा अट्रेक्ट करता है, कैसे चुनाओ हुआ इसका और इसके पीछे क्या राज़, सर मैं भी और सुरिंदर म हिंदी साहिते के प्राध्यापक हैं, मैं इंग्लिश डेपार्टमेंट से आता हूँ, और हमने बहुत रोमेंटिक लिटरेचर और छायावाद की पढ़ाई की है, तो हार्वेस्टिंग विलियम वर्ड्सवर्थ को हम पढ़ते थे, तो हमने देखा कि जब हम एक बाइन्व प्रोजेक्ट निकालते हैं, तो बाइन्वल जिससे साल में दो बार हमारी फसल की कटाई होती है, उसी तरीके से हम जो प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसकी कटाई इस न्यूजलेटर में आपको देखने को मिलेगे, तो उसको हमने जैसे एक किसान अपनी फसल को सहेजता है, उ उसको इस छे महीने के आधार पर हर छटे महीने इस न्यूजलेटर के अंदर हम स्टोर करने की कोशिश करेंगे, और एक और जो चीज दिमाग में थी, कि हर हार्विस्ट के बाद एक रीबर्थ होता है, हमारे जो पुराने मिथक हैं, मिथ्स की जब हम स्टड़ी करते हैं, तो देखते हैं कि कोई भी न्यूनेस या रेजरक्शन होती है, वो चाहे हमारा गणपती विसर्जन है, चाहे दुर्गा विसर्जन है, जब तक एक बार आप उसको विसर्जित नहीं करते हैं, आप नहीं शुरुबात, हम कहते हैं कि अगले बरस लोट कर फिर आना, तो ये इस साइकल को बनाए रखने का भी एक प्रयास है, इसलिए हार्वेस्ट हीप जो था हमारे लिए टाइटल बहुत इंपोर्टन था, उसमें हमारी साहित्ते की जो रूची है वो भी जलकती है और उसके अलावा जो ये इसकी लोंगेविटी के बारे में जो हमने सोचा है, उ होते रहते हैं और विशेश रूप से जब विद्यार्थियों को इस तरह का बातावर मिलता है, तो कहीं न कहीं उनका चोह मुखी विकास होता हुआ साबतोर से नजर आता है, तो ये जो नियूज लेटर है, ये साबतोर से इसी दिशा के तरब संकीत करता है, अभी ये शु प्रकार से बदल रहा है, किस प्रकार से शीखर की और पहुँच रहा है, बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों कामरसाथ जूने के लिए लगता बने रहे है दानेशन टाइम्स के साब्स